उधर दिल्ली में कोरोना से हालात बिगड़ने के बाद राज्य के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने छह दिनों के लॉकडाउन का ऐलान कर दिया है। लॉकडाउन आज रात 10 बजे से शुरू होगा और अगले सोमवार सुबह 5 बजे तक जारी रहेगा। इस दौरान जरूरी सेवाओं में रहेगी छूट। तो दिल्ली में लॉकडाउन का ऐलान कर दिया गया है और ये लॉकडाउन आज रात 10 बजे से लागू हो जाएगा, जो कि सोमवार सुबह 5 बजे तक है।
तो आज रात को 10 बजे से अगले सोमवार को सुबह 5 बजे तक 6 दिन के लिए दिल्ली में लॉकडाउन लगाया जा रहा है। इस दौरान जाहिर है कि जो जो एसेंशियल सर्विसेज हैं वो जारी रहेंगी, खाने पीने की, मेडिकल व्यवस्थाओं की वो जारी रहेंगी। ये शादियों का सीज़न है, लोगों के बड़े मुश्किल से रिश्ते बनते हैं, हम उनके रिश्ते तोड़ना नहीं चाहते, तो लोगों की शादियां संपन्न हों, लेकिन केवल 50 लोगों के गैदरिंग के साथ संपन्न हो, उसके लिए अलग से पास दिए जाएंगे। इसके बारे में अभी थोड़ी देर में डिटेल्ड ऑर्डर जारी हो जाएगा कि कौन-कौन सी चीज़ें जारी रहेंगी और कौन सी चीज़ों पर पाबंदी रहेगी। मैंने और एलजी साहब के, हम दोनों ने निर्णय तब लिया है जब हमारे पास कोई उपाय नहीं बचा था। हमारे लिए निर्णय लेना आसान नहीं था, क्योंकि मैं समझ सकता हूं कि लॉकडाउन के दौरान किस तरह से लोगों के रोज़गार ख़त्म हो जाते हैं, लोगों की कमाई ख़त्म हो जाती है, और ख़ासकर सबसे गरीब तबके के लिए तो ये बेहद मुश्किल होता है। जो दिहाड़ी करके रोज़ कमाते हैं उनके लिए तो बेहद मुश्किल हो जाता है। पिछली बार जब देश में लॉकडाउन लगा था, हमने देखा कि किस तरह बड़ी संख्या में प्रवासी मजदूर अपने गांव जाने लगे थे। उनसे मैं ख़ास तौर से हाथ जोड़ के अपील करना चाहता हूँ, ये छोटा सा लॉकडाउन है, 6 दिन का, दिल्ली छोड़ के मत जाइएगा। आपके आने जाने में इतना समय ख़राब हो जाएगा, इतना पैसा ख़राब हो जाएगा, इतनी ऊर्जा ख़राब होती है। दिल्ली में रहिए।
और इस वक्त हमारे साथ हमारे दो सहयोगी जुड़ रहे हैं। दिल्ली से आनंद तिवारी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, इसके अलावा हमारे साथ मुंबई से आशीष दीक्षित हैं। आनंद, सबसे पहले आपके पास आते हुए कि क्यों ये लॉकडाउन लगाया गया है, इस बात का जिक्र मुख्यमंत्री ने तमाम वो कारण गिना दिए कि आखिर क्यों ये कदम जरूरी था। आप कहां पर मौजूद हैं और जिन गाइडलाइंस का जिक्र मुख्यमंत्री ने किया, क्या वो आ चुकी है कि किन किन चीजों पर पाबंदी और कहां कहां छूट, और क्या गरीब तबके के लिए कोई कदम?
जी देखिए गायत्री, दिल्ली पुलिस कमिश्नर ने अभी अभी न्यूज़ 18 से बात की और उनका कहना है कि जिस तरह से छः दिन का जो कर्फ्यू लगने वाला है, एक तरीके से फुल लॉकडाउन दिल्ली में लगने वाला है, उसको देखते हुए दिल्ली पुलिस कमिश्नर एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करने वाले हैं पुलिस हेडक्वार्टर में, जिसमें दिल्ली के तमाम जो रेंज हैं और जिले हैं उसके तमाम ज्वाइंट सीपी, डीसीपी और आला अधिकारी जो हैं वो शामिल होंगे। और इस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में कमिश्नर सीधे तौर पर यह निर्देश देंगे कि जो कर्फ्यू है उसका सख्ती से पालन कराया जाए और किसी को भी बख्शा नहीं जाएगा जो कोरोना गाइडलाइन की अवहेलना करेगा।
हम्म
दो हजार रुपए के चालान काटे जाएंगे और लोगों को जागरूक करने का भी काम किया जाएगा और सख्ती से पालन कराया जाएगा, क्योंकि लगातार आंकड़े बढ़ते जा रहे हैं कोरोना के।
हम्म
और जिस तरह से एलजी और दिल्ली के मुख्यमंत्री ने एक बैठक की और उसके बाद ये, यह घोषणा की गई है कि आज रात 10 बजे से 26 तारीख तक एक तरीके से टोटल लॉकडाउन जो है वो दिल्ली में रहेगा। केवल जरूरी सेवाओं से जुड़ी जो गाड़ियां हैं या जो वाहन है वो सड़कों पर निकल सकते हैं, पास दिखा के लोग इधर उधर जा सकते हैं, जिन्हें रेलवे स्टेशन या एयरपोर्ट जाना है।
जी।
तो इसी तमाम चीजों को लेकर दिल्ली पुलिस क्योंकि फ्रंटलाइन पर रहती है और इस पूरे लॉकडाउन कर्फ्यू को सुचारू तरह से लगाया जाए और सड़कों पर जो लोग हैं वो सख्ती से पालन करें इसका, उसकी जिम्मेदारी दिल्ली पुलिस के कंधों।
हम्म बिल्कुल, क्योंकि ये जिम्मेदारी पुलिस के ऊपर है और ये एक बड़ी चुनौती भी है और इसीलिए दिल्ली पुलिस की तरफ से मीटिंग हो रही है। हम लौटेंगे आनंद आपके पास, लेकिन आपको यह भी बताते चले कि मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने वो तमाम कारण गिनाए कि आखिर क्यों लॉकडाउन लगाया जा रहा है। उन्होंने भरोसा दिया कि कोरोना मरीजों के लिए अस्पतालों में आईसीयू बेड बढ़ाए जा रहे हैं।
डेली 25-25 हज़ार अगर पेशेंट्स आएंगे तो कोई भी व्यवस्था चरमरा सकती है। दिल्ली के अंदर बेड्स की भारी कमी हो रही है। आईसीयू बेड्स दिल्ली में लगभग ख़त्म हो गए हैं। आज सुबह मैं ऐप पे देख रहा था, 100 से भी कम आईसीयू बेड्स दिल्ली में बचे हैं। ऑक्सीजन की भारी कमी हो रही है।
अरविंद केजरीवाल ने कोरोना मरीजों की संख्या तेजी से बढ़ने पर चिंता भी जताई और उन्होंने कहा कि मरीजों के इलाज के लिए सरकार कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगी।
दिल्ली में क्या परिस्थिति है? पिछले 24 घंटे में दिल्ली में लगभग साढ़े तेईस हज़ार केस आए हैं। उसके पिछले 24 घंटे में लगभग साढ़े पच्चीस हज़ार केस आए थे। तो पिछले तीन चार रोज दिन से रोज हम देख रहे हैं लगभग पच्चीस हज़ार के करीब केस आ रहे हैं। पॉजिटिविटी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, संक्रमण दर बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। दिल्ली के
मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने दावा किया कि उन्होंने कभी कोरोना मरीजों के आंकड़े नहीं छिपाए और साथ ही उन्होंने जनता से सहयोग की भी अपील की।
आज दिल्ली के अंदर सबसे ज़्यादा टेस्ट हो रहे हैं। मैं तो ये कहूँगा कि अगर प्रति 10 लाख की पॉपुलेशन पे देखा जाए तो शायद पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा टेस्ट दिल्ली में हो रहे हैं। मैंने देखा कि कई जगहों पे उन्होंने टेस्ट कम कर दिए, टेस्ट कम कर दिए तो केस कम आने लग गए। इस तरह से तथ्यों के साथ कई जगह हेरफेर करने की कोशिश की गई। हमने ऐसा नहीं किया, हमने टेस्ट कम नहीं किए, उल्टे कम करने की बजाय हमने दिल्ली में टेस्ट कई गुने बढ़ा दिए। आज लगभग 1 लाख टेस्ट दिल्ली में डेली हो रहे हैं।
मुंबई के कई इलाकों में पुलिस ने चेकिंग अभियान चलाया, जिसकी एक तस्वीर दादर इलाके से भी सामने आई। जांच के दौरान जो लोग बिना वजह घूमते दिखाई दिए, पुलिस ने उनका चालान भी काटा। तो ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं मुंबई के कई इलाकों में इस तरीके का अभियान पुलिस की तरफ से, जिसकी ये तस्वीर जो आप देख रहे हैं वो दादर इलाके की है। जांच के दौरान जो लोग बिना वजह घूम रहे थे, पुलिस ने उनका चालान काटा।
मुंबई सहित महाराष्ट्र में कोरोना के बढ़ते केसेस को देखते।